कथा साहित्य में आपका स्वागत है। आज आप सुन रहे हैं हिंदी की सुप्रसिद्ध लेखिका डॉक्टर पुष्पा सक्सेना जी का लिखा उपन्यास बाहों में आकाश का तीसरा और अंतिम भाग। उपन्यास के पहले दो भागों का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। अगर आपने पिछले भाग नहीं सुने हैं तो आप प्रारंभ से उपन्यास सुन सकते हैं। आइए उपन्यास में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कित्ती के जीवन में आगे क्या होता है। प्रथम रात्रि की लड़कियों को प्रतीक्षा रहती है, उसके सपने देखती हैं, पर मेरे साथ वैसा कुछ नहीं था। सच कहूं तो दिल को लाख समझाने के बावजूद अपराध बोध साल रहा था। राजीव के साथ मैंने अन्याय तो किया ही था। राजीव ने कभी कहा था, हम अपना हनीमून चांद पर ना सही चांदनी रात में जरूर मनाएंगे। जिंदगी की शुरुआत अमावस्या से नहीं करेंगे। हमारे जीवन पर हमेशा मीठी चांदनी की छाया रहेगी कित्ती। इसे महज इत्तेफाक कैसे कहूं दीपा। लंदन के प्रकाश से जगमगाते कमरे में भी अमावस्या का गाढ़ा अंधेरा छा गया था। दो सेकंड्स को ही सही बिजली गुल हो गई थी। खिड़की के बाहर अमावस की काली रात से मेरी नई जिंदगी शुरू हुई थी। मेरा झीना घूंघट सुरेश को अजीब तमाशा लगा था। यह क्या तमाशा बना रखा है? इंडिया की बेवकूफियों के लिए यहां जगह नहीं है। हटाओ यह घूंघट। बेदर्दी से मेरा घूंघट हटा। खूंखार जानवर की तरह बाहों में दबोच लिया था। तू तो जानती है दीपा, प्रेम के बारे में मेरी क्या कल्पना थी। एक कोमल अनुभूति जिसमें एक के बाद एक मीठी परतें खुलती जाएं। सोचा था पराग भरी वल्लरी सी अपने प्रीतम से लिपट नया जीवन शुरू करूंगी, पर मदिरा से महकते उस आलिंगन में दम घुटने लगा था। मैंने गुलाब की सुवास चाही थी दीपा, शराब की गंध मैंने कब जानी थी। मुझे तो स्पिरिट की गंध से भी उबकाई आती थी। कितनी बार इस बात के लिए तुम सभी की बातें भी सुननी पड़ती थीं। पार्टियां देना यहाँ स्टेटस सिंबल माना जाता है। लंदन पहुंचने पर भी स्वागत समारोह आयोजित किया गया था। नशे में बेसुध सुरेश और अन्य पुरुष अर्धनग्न थिरकती गोरी नर्तकी के चुंबन के लिए जिस तरह लालायित थे, उसने मेरे मन में अजीब वितृष्णा भर दी। ताज्जुब यही था, उन पुरुषों की पत्नियां भी उस दृश्य का आनंद ले रही थीं।
यह तो जानती थी भारत और लंदन की जीवन शैली में अंतर होगा, पर सुरेश की असलियत यहाँ आकर ही जान सकी। विवाह के पहले सुरेश लंदन की महफिलों की जान हुआ करते, लड़कियां उनके पीछे दीवानी रहती। शायद वो कैराल से विवाह करना चाहता था। रंग रूप देख सुरेश भी मान गया, पर उसे मुझमें वह कुछ नहीं मिल सका जिसकी उसे चाह थी। सुरा और सुंदरी सुरेश के प्रिय व्यसन हैं, या यूं कहो इन दोनों के बिना सुरेश जी नहीं सकता। और अब तो सुरेश के मम्मी पापा को भी लगता है वे धोखा खा गए, पत्थर को हीरा समझ लाए। अगर हीरा होती तो क्या उनके बिगड़े बेटे को सुधार ना लेती? वैसे भी जिसका पति दुत्कारे उसकी पत्नी क्या सम्मान की अधिकारिणी होती है। सुरेश के लिए मैं केवल एक भोगा जाने वाला शरीर हूं। विवाह की पहली रात मेरी आत्मा तक रौंदी गई थी दीपा। सुरेश का भावनाओं से कोई संबंध ही नहीं है। विवाह की पहली रात मुझसे अलग होते सुरेश ने कहा था, ठंडी औरत, इंडिया का रबिश। मैं सचमुच बर्फ बन गई। नई जिंदगी की इस शुरुआत पर जी भर रो भी ना पाई, आंसू भी जम गए थे। सुरेश ने ठीक कहा, मैं ठंडी औरत हूं। पहली रात के भयावह अनुभव के बाद सचमुच मेरी रुचि सेक्स में नहीं रह गई है। याद कर दीपा, क्या मैं पहले भी ऐसी ही थी? राजीव को तो देखने भर से मेरे मन के तार गा उठते थे। सुरेश अगर बाहर की औरतों के साथ संबंध रखता है तो शायद शिकायत का मेरा हक नहीं बनता, पर उन्हें घर ला उनके साथ सोना मुझे सहाय नहीं होता दीपा। जब भी विरोध का स्वर उठाना चाहा, अपने नारित्व को लेकर ऐसे अपमानजनक शब्द सुनने को मिले जिनकी कल्पना भी असंभव है। शायद मैं गलत जगह आ गई। यहाँ का जीवन मुझे रास नहीं आया। शराब में धुत पुरुषों की कमर में हाथ डाले स्त्रियां मेरी वितृष्णा ही बढ़ाती हैं। जी चाहता है किसी तरह यह बंधन तोड़ अपनी धरती अपनों के बीच पहुंच पाती, पर कैसे? मैंने नेफ्रोलॉजी में स्पेशलाइजेशन का सपना देखा था। मेरे अनुरोध पर सुरेश उखड़ गए। नहीं, यह नहीं हो सकता। मैंने शादी इसलिए नहीं की है, मेरी बीवी दिन रात किताबों में सिर खपाए रहे। लेकिन तुम तो शादी के वक्त ही जानते थे मैं डॉक्टर हूं। शादी के वक्त तो तुम्हारे पापा जी ने यहां तक कहा था मैं अपना क्लिनिक खोल सकती हूं, पर उसके लिए मुझे इंग्लैंड की मेडिकल डिग्री तो लेनी ही होगी सुरेश। रबिश, कह दिया ना इट्स इम्पॉसिबल। पर मैं पढ़ना चाहती हूं सुरेश। मैं नहीं चाहता तुम पढ़ाई करो। क्या यह बात दिमाग में नहीं आ रही है?
मैं अपना समय कैसे काटूं Suresh? After all I am a doctor. जानता हूं इसी बात का बड़ा घमंड है। पहले एक औरत तो बनकर दिखाओ, फिर डॉक्टर बनना। आवाज का तीखापन अंदर तक मुझे भेद गया। दो दिन बाद सुरेश बड़े अच्छे मूड में आया था। कई दिनों बाद प्यार से मेरा नाम लेकर बुलाया था। सुनो कित्ती, तुम्हारे लिए बड़ी अच्छी खबर है। क्या हुआ? मैं उत्सुक थी। यहाँ की इंडियन कम्युनिटी में एक प्राइवेट डॉक्टर की सख्त ज़रूरत है। एक ऐसी लेडी डॉक्टर जो यंगस्टर्स की प्रॉब्लम सॉल्व कर दे और उनकी सीक्रेट्स भी ना खुलें। सीक्रेट से क्या मतलब है तुम्हारा? अरे डॉक्टर होकर भी नहीं समझी? यहाँ इलीगल प्रेगनेंसीज बहुत कॉमन हैं। लड़कियों की इज्जत बनी रहे इसके लिए वे कोई भी कीमत आसानी से दे सकते हैं। तुम यह काम आसानी से कर सकती हो। डॉक्टर नेथानी की इनकम का खास जरिया तो यही काम है। उन्होंने खुद कहा है तुम उनके साथ उनके क्लिनिक में काम कर सकती हो। तुम चाहते हो मैं एक हत्यारे के साथ काम करूं? किसे हत्यारा कह रही हो? जानती हो इंडियन कम्युनिटी में डॉक्टर नेथानी की कितनी इज्जत है। सुरेश तमतमा आया था। जो जीवन देने की जगह जन्म से पहले जीवन ही समाप्त कर दे वो हत्यारा ही तो है। पागल हो गई हो? यहाँ यह रोज की बात है। इंडिया में क्या डॉक्टर यह काम नहीं करते? वहां भी तो एबॉर्शन लीगली एक्सेप्टेड है। होगा, पर मैं यह काम नहीं कर सकती। हमने हॉस्पिटल में शपथ ली थी, एबॉर्शन सिर्फ उसी स्थिति में करेंगे जब बच्चे में कोई डिफॉर्मिटी होगी। झूठी इज्जत बनाए रखने के लिए मैं एक नन्हे शिशु की हत्या नहीं कर सकती। इंडिया की बात करती हो? दुनिया जानती है ब्लडी इंडियंस जानवरों की तरह बच्चे पैदा करते जाते हैं, कोई रोक टोक नहीं। इसीलिए वहां की हालत दिन ब दिन खराब होती जा रही है। तुम जैसे फुलिश डॉक्टर्स उनको बच्चा पैदा करने में मदद देते हैं। हिपोक्रेट्स। सुरेश दांत पीस रहा था। माइंड योर लैंग्वेज सुरेश, याद रखो तुम भी भारतीय माता पिता की संतान हो। To hell with your India. मैं जानता था इंडियन गर्ल यहाँ के हाई सोसाइटी में फिट नहीं हो सकती, पर मम्मी पापा का दिमाग खराब हो गया था। कहाँ केरल, कहाँ तुम। उन्हीं की जिद पर तुम जैसी जाहिल लड़की से शादी करनी पड़ी, वरना आज कैरोल मेरी पत्नी होती। तुम कैरोल के पास जाने को स्वतंत्र हो, बस मुझे पढ़ने की इजाजत चाहिए सुरेश। मुझे क्या पागल कुत्ते ने काटा है जो तुम्हें बाहर कदम बढ़ाने दूंगा? पहले ही दिमाग सातवें आसमान पर रहता है, पढ़ने की बात भूल जाओ, इसी में सबकी भलाई है।
हार कर अम्मा के नाम चिट्ठी लिखी थी। सुरेश की माँ ने चिट्ठी खोलकर पढ़ ली। मुझे क्या पता था लंदन में रहने वाले दूसरों के पत्र ना पढ़ने का शिष्टाचार भी नहीं जानते। उस चिट्ठी पर घर में महाभारत मच गया। सबने मिलकर मुझे धिक्कारा, अपशब्द सुनाए। तब से मेरी हर गतिविधि पर कड़ी नजर रखी जाती है। इतने अपनों के बीच अकेलेपन की त्रासदी झेल रही हूं दीप। अब तो सुरेश खुल्लम खुल्ला कॉल गर्ल्स तक घर में लाने लगा है। एक दिन तो हद कर दी, अपनी एक गर्लफ्रेंड की प्रेगनेंसी अवार्ड कराने मेरे पास ले आया। साफ शब्दों में निसंकोच बताया था। ये कहती है इसके पेट में मेरा बच्चा है। मैं इस बारे में श्योर नहीं हूं, पर इस बात को लेकर बहुत सी लीगल प्रॉब्लम्स उठ सकती हैं। हजारों पाउंड का दावा कर सकती है। तुम सफाई कर दो, बात घर में ही रह जाएगी। उस कुत्सित प्रस्ताव पर मेरा मन विद्रोह कर उठा। इतना नीच आदमी कित्ती का पति नहीं हो सकता। निर्णय लिया था, अब उसके साथ नहीं रहूंगी। उस घर में आने वालों में मिसेस पुरी मुझसे स्नेह रखती थीं। एक दिन अकेले में उन्हें अपनी समस्या बतानी चाहिए तो वो चौंक उठी। सुरेश की मम्मी से मेरे बारे में जब उन्होंने बात की तो मम्मी जी ने साफ कह दिया, किसकी बात कर रही हैं मिसेस पुरी? इस लड़की पर तो शादी के पहले से पागलपन के दौरे पड़ते रहे हैं। कभी कभी तो इतनी वायलेंट हो जाती है कि संभालना मुश्किल हो जाता है। हम तो अपनी इज्जत बनाए रखने के लिए किसी से कुछ नहीं कहते, वरना आप ही सोचिए, डॉक्टरी की डिग्री के साथ भला कोई घर में बैठ सकता है। मम्मी जी के तर्क में सत्य भले ही ना हो, कन्विंसिंग शक्ति तो जरूर थी। अब मेरा बाहर निकलना, लोगों से मिलना बंद करा दिया गया है। तू तो जानती है दीप, तेरी कित्ती हमेशा की डरपोक रही है। उसने कभी अपने पंख पसारे ही नहीं, पर इस तरह पंख कतर उसे मरने को छोड़ दिया जाएगा, कब सोचा था। अब तो पागलपन के साथ चरित्रहीनता का भी आरोप लग गया है। हमारे साथ वाली दिव्या अरोरा की याद, राजीव के पीछे दिव्या पागल रहती थी। राजीव ने उसे कभी लिफ्ट नहीं दी, इसके लिए वो मुझे दोष देती रही। मेरी बदकिस्मती, दिव्या भी लंदन आ गई। राजीव के साथ मेरे प्रेम संबंध की कहानी उसने खूब नमक मिर्च लगाकर सुरेश को सुनाई थी। सुरेश का अब यही मानना है कि मैं आज भी राजीव के प्रेम की वजह से सुरेश को पत्नी का सच्चा सुख नहीं दे पाती। अम्मा पापा तक मेरी चरित्रहीनता की कहानी के साथ शिकायतों की लंबी फेहरिस्त भेजी गई है। उन्हें समझा दिया गया है कि अब मेरे भारत ना लौटने में ही दोनों परिवारों की इज्जत है। भारत पहुंच मैं फिर राजीव से प्रेम की पींगे भरने लगूंगी। अच्छा है सुरेश को नहीं पता राजीव कहाँ है। शायद माँ पापा ने भी सुरेश के घर वालों की बातों पर विश्वास कर लिया है।
आज तक माँ बाप की मुझे कभी कोई चिट्ठी नहीं मिली। वैसे भी अम्मा हमेशा यही समझाती, पति का घर ही लड़की का असली घर होता है, वहां से दुत्कारी को कहीं ठौर नहीं मिलता। अगर किसी तरह वापस गई भी तो फिर इसे नर्क में झोंक दी जाऊंगी। क्या इससे अच्छा यह नहीं कि उनकी इकलौती बेटी तिल तिल कर खत्म हो जाए? यहाँ की अवसाद भरी बदली में मेरा तुलसी का बिरवा हरा होने के पहले मुरझा गया। मैं तो धूप के एक टुकड़े के लिए तरस गई हूँ। गेहूं धोकर कहाँ फैलाती? यहाँ के आंसू बहाते मौसम में धूप की तलाश बेकार है। मेरे सपने बस सपने ही रह गए। क्या राजीव से प्यार करना मेरा अपराध था? काश उस दिन हिम्मत कर ली होती तो आज जी रही तेरी कित्ती। कृतिका का पत्र पढ़ दीपा निःशब्द रोती रही। मासूम कित्ती इतना अत्याचार कैसे सह पा रही होगी? खत पढ़कर प्रशांत मौन रह गया। कुछ देर बाद उसने दीपा से कहा, यह समय रोने का नहीं, हमें कुछ करना होगा। हम यहाँ इतनी दूर से कर ही क्या सकते हैं? उसने तो घुट घुट कर मरने का इरादा कर ही लिया है। पढ़ा नहीं तुमने कित्ती ने क्या लिखा है? यह उसकी कोरी भावुकता है। किसी को दंडित करने के लिए खुद को मिटा देना अकलमंदी नहीं है दीपा। हमें कित्ती को यह बात समझानी होगी। एक बात बताओ प्रशांत, क्या औरतों की यही नियति है? इस देश में उन्हें जिंदा जलाया जाता है और विदेश में भी इस तरह तड़पा तड़पा कर मरने को विवश किया जाता है। मैं सोचती थी विदेशों में औरत अपना अधिकार पा चुकी हैं, वहां उस पर अत्याचार नहीं किया जा सकता। पर कित्ती, दीपा का स्वर आंसुओं में डूब गया। अपने को संभालो दीपा, एक तुम ही हो जो कित्ती को समझती हो। उससे फोन पर बात करो। अगर उसे बात नहीं करने दी जाती तो हम इंडियन हाई कमीशन से बात कर सकते हैं। सबसे पहले खुद कित्ती को अन्याय के विरुद्ध आवाज उठानी है। वो ऐसा कभी नहीं करेगी प्रशांत, मैं उसे जानती हूँ। वो ऐसा जरूर करेगी, मुझे विश्वास है। हाँ, आज इस लेटर के जिरोक्स प्रति कित्ती के पापा को जरूर भेज देना। वो चाहे तो पुलिस की मदद ले सकते हैं। ऐसा हो सकेगा प्रशांत? पति के दृढ़ स्वर पर दीपा आशान्वित हो उठी। जरूर होगा। तुम्हें उसके मन में जीने की चाह जगानी है दीपा, और मुझे विश्वास है तुम उसमें पूरी तरह सफल होगी। याद है, तुम्हारी सही प्रेरणा से आज मैं यहाँ तक पहुंच सका हूँ। अपने परिहास से प्रशांत ने वातावरण हल्का करना चाहा था।
दीपा ने फोन उठाया था। उधर से एक भारी पुरुष स्वर ने फोन उठाया था। जी, मुझे कृतिका से बात करनी है। मैं उसकी सहेली हूँ, भारत से कॉल कर रही हूँ। कुछ देर की चुप्पी के बाद जवाब मिला, वो अभी ब्यूटी पार्लर गई हुई है, पता नहीं कब वापस आए। देखिए, उससे बात करना ज़रूरी है, मेरी शादी हो रही है, मैं उसे खुद इनवाइट करना चाहती हूँ। ठीक है, फिर ट्राई कीजिएगा, आपका मैसेज दे दिया जाएगा। फोन कट गया था। यह तो अजीब मुश्किल है, क्या करें? कुछ नहीं, कल सुबह सुबह फोन लगाना, उस वक्त बहाना नहीं चलेगा। हाँ, यह याद रखना, लंदन का टाइम हमसे साढ़े पाँच घंटे पीछे चलता है। ठीक है, इतनी जानकारी मुझे भी है जनाब। दोनों हंस पड़े। दूसरे दिन फोन पर कित्ती की आवाज़ सुन दीपा चौंक गई। कित्ती तू? मैं तो समझ रही थी तुझसे बात ही नहीं हो पाएगी। जब से तेरा खत मिला है बेहद परेशान हूँ। तू बेकार परेशान है, मैंने तो इसे अपनी नियति मान स्वीकार कर लिया है। ये तेरी गलती है कित्ती, अन्याय सहना पाप है, तू पाप कर रही है। अपने अपमान का बदला तुझे लेना है कित्ती। किस लिए, किसके लिए दीपा? अपने लिए, हमारे लिए, राजीव के लिए। तू अपमान नहीं सहेगी कित्ती। मैं क्या कर सकती हूँ दीपा? रूंधी आवाज में कित्ती ने पूछा था। सम्मानपूर्वक जीना तेरा अधिकार है, तू वह घर छोड़ दे। अपनी लड़ाई तुझे खुद लड़नी है कित्ती, याद रख, यह लड़ाई तुझे जीतनी है। दीपा उत्तेजित हो उठी थी। किससे बात कर रही थी? फोन किसने दिया? कित्ती के हाथ से फोन छीन लिया गया था। कित्ती का दूर होता आर्त स्वर दीपा को साफ सुनाई पड़ रहा था। मुझे छोड़ दो, मेरे बाल छोड़ो, दर्द हो रहा है। स्पष्टतः किसी ने आकर कित्ती को पीछे से बालों से पकड़ लिया था। पीड़ा की लहर से दीपा सिहर उठी। कभी ऊंची सुन रो पड़ने वाली कित्ती की आज यह क्या स्थिति है। फोन कट चुका था। हथेली में मुंह ढक दीपा फपक पड़ी। नहीं, उसे हिम्मत नहीं हारनी है। प्रशांत ने ठीक कहा, एक वो ही तो है जो कित्ती को समझती है, वही उसे तिल तिल मरने से बचा सकती है। आंसू पोंछ दीपा नए विश्वास के साथ उठ खड़ी हुई। कॉलेज के साथियों में रोहित ही राजीव के काफी नजदीक था। रोहित इस वक्त दिल्ली के हॉस्पिटल में काम कर रहा है। रोहित से राजीव का टेलीफोन नंबर पता कर राजीव को सारी बातें बतानी जरूरी थीं। राजीव का नंबर ले दीपिका ने फोन लगाया था। राजीव की परिचित आवाज में हेलो सुन दीपा खिल उठी।
कित्ती के बारे में पूरी बात थोड़ी सी देर में बता पाना भले ही संभव ना था, पर उतनी ही बात पर राजीव स्तब्ध रह गया। कुछ देर चुप्पी के बाद मुश्किल से कह सका, ओह नो दीपा, हमें अपनी कित्ती को कैसे भी उस दलदल से बाहर निकालना होगा। मैं उसे यूं मरने नहीं दे सकता। इसीलिए तो तुम्हें कॉल किया है। बताओ हमें क्या करना है? कित्ती बहुत मुश्किल में है राजीव। मैं समझ रहा हूं, तुम परेशान मत हो, मैं ज़रूर कोई तरीका निकालूंगा। Have faith in me Deepa. Thanks, मुझे पूरा विश्वास है हम उसके मन में जीने की चाहतें पैदा कर सकेंगे राजीव। मैं तुम्हारा आभारी हूं दीपा। हम कित्ती को आत्महत्या नहीं करने देंगे। मुझसे जो बन सके करूंगा। वो हमारी अपनी कित्ती है दीपा। ओके राजीव, मैं फिर कित्ती को कांटेक्ट करके तुम्हें फ़ोन करूंगी। दीपा के बार बार फ़ोन करने पर अंततः कित्ती को फ़ोन पर बुलाया गया। दीपा ने सीधे कहा था, कित्ती मेरे पास कम समय है, हम सब तेरे साथ हैं, तू अकेली नहीं है कित्ती। जहां तू रह रही है उस देश में नारी शोषण गंभीर अपराध है। तू बंधन तोड़ दे, उस कैद से बाहर आजा कित्ती, बाहर निकल आ कित्ती। कौन हैं आप? मेरी बीवी को यूं भड़काने का मतलब समझती हैं? अच्छी तरह समझती हूं मिस्टर सुरेश कुमार। आप भी जान लीजिए, आपके खिलाफ अपनी पत्नी पर अत्याचार के सबूत मेरे पास मौजूद हैं। अगर कृतिका को टच भी किया तो परिणाम भयंकर होंगे। आपकी भलाई इसी में है कि आप उसे आज़ाद कर दें, वरना वरना क्या कर लेंगी आप? आपको कोर्ट में खींच ले जाऊंगी। वहां महिला उत्पीड़न इल्ज़ाम खासा गंभीर होता है। तुम जैसी औरतों की धमकी बहुत सुन चुका, जो करना है कर लो। मेरी बीवी को आगे से फोन किया तो ठीक नहीं होगा। खट से फोन काट दिया गया। राजीव को सारी बातें बताती दीपा रो पड़ी थी। राजीव, वे लोग कित्ती को मारते हैं। मैंने खुद कित्ती की चीखें सुनी हैं। कुछ देर मौन रहने के बाद राजीव का भीगा स्वर आया था, मैं उसके लिए कुछ भी करने को तैयार हूं दीपा, पर सबसे पहले खुद कित्ती में हिम्मत आनी चाहिए। वो हमेशा ही भीरू रही है। कित्ती के मन में हिम्मत बस तुम पैदा कर सकते हो राजीव, बस तुम कर सकते हो। मैं जानता हूं दीपा, पर यह काम उतना आसान नहीं। कुछ भी करो राजीव, पर कित्ती को उस नरक से तुम्हें निकालना ही है। मैं सोचता हूं दीपा, मुझे कुछ वक्त चाहिए। ठीक है राजीव, पर उतना वक्त मत ले लेना जब कित्ती ही ना बचे। राजीव से बातें करने के बाद दीपा का मन हल्का हो आया। समस्या का हल राजीव जरूर निकाल लेगा।
दीपा परेशान थी। अब उसके जीवन में नया फूल खिलने वाला था। वो माँ बनने जा रही थी। उस समय कृतिका का दुख उसे मथ रहा था। उतनी दूर से वो क्या करे? मान लो वो लंदन हाई कमीशन से संपर्क करे भी, सुरेश के डर या दबाव से कृतिका उन्हीं दुष्टों के पक्ष में बयान दे दे तो क्या होगा? कित्ती के माँ बाप को उसके पत्र की प्रति भेजी, पर उन्होंने किसी तरह की कार्रवाई नहीं की। शायद सुरेश के माता पिता ने उन्हें उल्टी सीधी पट्टी पढ़ा दी, विश्वास दिला दिया था। वैसे भी वे यही मानकर चल रहे थे कि बदनामी की वजह से कित्ती से विवाह कर सुरेश ने उन पर एहसान किया था। प्रशांत बातों की जगह काम में विश्वास रखते थे। कित्ती के माँ पापा से मिलने जाने के लिए दीपा को तैयार करना ज़्यादा कठिन काम नहीं था, पर कित्ती के पापा को वस्तुस्थिति का विश्वास दिला पाना आसान काम नहीं था। वे दोनों इसी खुशफहमी में थे कि उनकी बेटी डॉक्टरी की पढ़ाई कर रही है, इसीलिए उसका भारत आना संभव नहीं हो पाता। दीपा ने बताया कैसे फोन पर उसने कित्ती की चीखें सुनी थी। दीपा के नाम आई कित्ती की चिट्ठी पर उसकी माँ रो पड़ी। दीपा द्वारा पहले भेजी गई चिट्ठी पर उन्हें विश्वास नहीं हुआ था। लोग ईर्ष्यावश भरमा रहे हैं, कह बात टाल दी गई थी। उनकी फूल सी बेटी कैसी नरक यातना सह रही है और उन्हें जरा भी आभास नहीं। रोते रोते उनकी सिसकियां बंध गईं। तसल्ली देती दीपा का मन रो रहा था। कित्ती के पापा स्तब्ध थे। अब हम क्या करें बेटे? सात समुद्र पार बैठी बेटी को कैसे बचाएं? अगर आप ही हिम्मत हार गए तो कित्ती को कौन संभालेगा पापा? आपको तो हिम्मत रखनी होगी। तुम ही रास्ता सुझाओ प्रशांत। मेरे ख्याल में आप फौरन लंदन चले जाएं। वहां इंडियन हाई कमीशन की सहायता से कित्ती को मुक्त कराना होगा। वो मेरे साथ नहीं आएगी प्रशांत। विवाह के समय ही उसने कह दिया था, हमारा सम्मान बचाने के लिए उसने अपनी बलि दी है, हमसे वो कोई नाता नहीं रखेगी। हाँ बेटा, हमने उसके साथ ज़बरदस्ती की, इसीलिए इतना सहकर भी उसने हमें कुछ नहीं लिखा, कुछ नहीं बताया। माँ ने भी हामी भरी थी। विश्वास रखिए माँ, ऐसा कुछ नहीं होगा। आप उसके जन्मदाता हैं, आपका प्यार उसके मन में साहस देगा। शायद आपके समझाने से सुरेश उसके साथ ठीक बर्ताव करने लगे। आखिर उन्हें भी तो बिरादरी में मुंह दिखाना है। बेटी की ससुराल छुड़ाते माँ का मन डर रहा था। नहीं माँ जी, जानते बूझते आप बेटी को मरने की राह दिखा रही हैं। आपके सामने हजार वादे करने के बाद भी वे कित्ती को ऐसे तरीके से खत्म कर सकते हैं कि उसकी मौत स्वाभाविक मानी जाए। प्रशांत उत्तेजित थे। हाँ माँ जी, अब आपको एक ही राह चुननी है, या तो कित्ती की जिंदगी या अपना झूठा मान सम्मान। तुम ठीक कहते हो प्रशांत, एक बार धोखा खाया आगे नहीं। मैं जल्दी से जल्दी लंदन जाऊंगा और अपनी बेटी को मुक्त करा लाऊंगा। हमें आपसे यही उम्मीद थी पापा।
घर वापस लौटे प्रशांत और दीपा काफी आश्वस्त थे। राजीव ने फोन पर बताया था उसका एक मित्र लंदन हाई कमीशन में काम करता है, पर मुश्किल यही थी वो कित्ती तक कैसे पहुंचे। सुरेश के विरुद्ध कार्रवाई करने के लिए ठोस सबूत भी जरूरी थे। दीपा खुशी से उछल पड़ी। तुरंत फोन लगा कित्ती के पापा को राजीव के मित्र का पता दिया था। हाई कमीशन की मदद से कित्ती की मुक्ति की संभावना बढ़ गई थी। सबूत के रूप में दीपा के नाम लिखी गई कित्ती की चिट्ठी पर्याप्त थी। फिर भी एक डर था, वो भावुक भीरू लड़की क्या सिर उठा पाएगी? क्या वो अपने प्रति किए जा रहे अन्याय अत्याचार के विरुद्ध विद्रोह कर सकेगी? प्रशांत को पूरा विश्वास था कित्ती अन्याय के विरुद्ध जरूर सिर उठाएगी, पर दीपा का मन शंकित था। राजीव से बात कर उसे विश्वास मिलता। राजीव से फोन करने पर उसने इतना ही कहा था, मुझे पूरा विश्वास है सब ठीक होगा, बस हमें धैर्यपूर्वक सही वक्त की प्रतीक्षा करनी होगी। वो वक्त कब आएगा राजीव? दीपा को एक एक दिन भारी पड़ रहा था। मैंने हमेशा भगवान में विश्वास रखा है दीपा। मेरा विश्वास तब भी नहीं डिगा जब कित्ती मेरे जीवन से चली गई थी। ऐसा नहीं कि मुझे कम दुख हुआ था, पर इसे अपनी नियति मान स्वीकार लिया। आज भी मैं उसी से प्रार्थना कर रहा हूं कित्ती सुरक्षित रहे। राजीव का स्वर आर्द्र हो आया था। जानती हूं राजीव, कित्ती का जाना तुमने दिल पर पत्थर रखकर सहा था। अब मेरी एक ही कामना है, मुक्ति के बाद कित्ती का नया जन्म हो, उसी दिशा में प्रयास कर रहा हूं। क्या मतलब राजीव, मैं समझी नहीं। देखो दीपा, कित्ती ने हमेशा अपने को दूसरों के निर्णय पर छोड़ दिया, परिणाम सामने है। तुम उसकी दोस्त थी, पर उसमें तुम्हारी दृढ़ता का अंश भी नहीं था। अब मैं चाहता हूं पुरानी भीरू कित्ती की जगह दृढ़ प्रतिज्ञ, आत्मविश्वास से पूर्ण एक नई कित्ती का जन्म हो। पर वह कैसे संभव होगा राजीव? वो पहले ही बेहद भावुक थी, पर अब तो बिल्कुल टूट गई है। ऐसी स्थिति में तुम उसमें ऐसे बदलाव की आशा रखते हो? अगर उसमें अब बदलाव नहीं आया तो कभी नहीं आ पाएगा। अब तक वो दूसरों की दया पर रही, पर अब अपने पांवों पर, अपनी ताकत पर खड़े होना है। नए देश में वो क्या यह सब कर पाएगी राजीव? यह कैसे संभव होगा? उसी देश में यह संभव है दीपा, इसीलिए मैंने उसे मैसेज दिया है। वो भारत नहीं लौटे, उसे अपने को उसी देश में स्थापित करना है जहां उसने अपना सम्मान खोया है। ऐसी बातें तुम ही कर सकते हो राजीव। भगवान करे तुम्हारी प्रेरणा कित्ती का संबल बन सके। दीपा ने फोन रख दिया था। प्रशांत का भी यही सोचना था कि कित्ती को वहीं रहना चाहिए। यहां लौटकर वो फिर अपने माता पिता की छाया में दुबक जाएगी। अब उसे अपने पंख पसारने ही होंगे।
राजीव से बातें करने के बाद दीपा कित्ती की मुक्ति की प्रार्थना करती लंदन से आने वाली खबर का इंतजार कर रही थी। अचानक एक दिन खुशी में पगी कित्ती की आवाज सुनाई दी थी, मैं आजाद हो गई दीपा। सच? कहाँ से बोल रही है कित्ती? इंडियन हाई कमीशन ऑफिस से। यानी तूने हिम्मत कर ही डाली। मुझे तो डर था पहले की तरह तू फिर पंख समेट लेगी। ठीक कहती है दीप, तेरी कितनी डरपोक थी। तुझसे बात करने के बाद अचानक एक दिन टीवी कार्यक्रम में देखा, यहाँ एक भारतीय स्त्री ने अपने पति की हत्या करके स्पष्ट शब्दों में कहा, उसका यह कदम पति के अमानवीय अत्याचारों के विरुद्ध उठाया गया है। उसके समर्थन में यूके की सारी औरतें सड़कों पर उतर आईं। कोर्ट द्वारा स्त्री को बाइज्जत रिहा कर दिया गया। उसी दिन फैसला ले लिया और अत्याचार नहीं सहूंगी। पर तू बाहर निकली कैसे? लंबी कहानी है, बस इतना जान ले अब मैं उनके पंजों से बाहर आ गई हूं। तू वापस भारत कब आ रही है? अभी वापस भारत नहीं आऊंगी दीपा। यहाँ इसी देश में रहकर मुझे अपना खोया सम्मान पाना है। पापा को भी मैंने समझा दिया है। अब पापा मेरी ओर से निश्चिंत हैं। वो जान गए हैं अब मैं अत्याचार की शिकार नहीं बन सकती। वहां अनजान देश में तुझे कौन सहारा देगा कित्ती? तू यहाँ आ जा। मैं अकेली कहाँ हूँ दीपा, मेरे साथ लंदन का पूरा स्त्री समाज है। मैं हॉस्पिटल में जॉब ले रही हूँ। यहाँ के कई हॉस्पिटल से मुझे जॉब के ऑफर मिले हैं। तू मेरी चिंता मत कर। ठीक कह रही है, अब तेरी चिंता की ज़रूरत नहीं, पर अपनी मुक्ति की कहानी तो लिखकर भेजेगी ना? ज़रूर, पहला मौका मिलते ही लिख भेजूंगी। वैसे पापा तुझसे मिलेंगे ही। अभी सबसे पहले तो सुरेश और उसके परिवार पर मुकदमा चलाना है। मेरी वकील पहुंचने ही वाली है। Okay, bye. फोन रख दीपा ने निश्चिंतता की सांस ली। प्रशांत ठीक कहते थे, कित्ती अपना आत्मविश्वास जरूर पा सकेगी। राजीव को तुरंत फोन लगाया। कौन? दीपा? हाँ, मैं हूं राजीव। तुम क्या समझे कित्ती का फोन है? अचानक खुशी की वजह से दीपा के स्वर में पुरानी शोखी उभर आई थी। कित्ती की आवाज पहचानने में क्या गलती कर सकता हूं? दरअसल यहाँ रात के बस दो बजे हैं, इसलिए। ओह, I am sorry. सच, मैं तो भूल ही गई। अब हम सब दुनिया के अलग अलग छोर पर रहते हैं। ओके, अब असली बात तो बताओ जिसके लिए रात के दो बजे जगाया है। सच, मुझसे गलती हो गई। असल में खबर इतनी अच्छी थी कि मुझसे रहा नहीं गया। हम भी तो सुने, क्या खबर है?
कित्ती आज़ाद हो गई, यानी वो अपने उस कारागार से बाहर आ गई। यह तो मैं जानता हूं दीपा। क्या तुम्हें कैसे पता लगा? क्योंकि लंदन में भारतीय उच्चायोग से संपर्क करके मैंने भी उसकी मुक्ति में सहायता की है। शायद यह बात तुम भूल गई। तुम बड़े खराब हो, इतनी बड़ी बात की मुझे खबर तक नहीं दी। अगर कित्ती ना बताती तो मुझे पता भी ना लगता। दीपा नाराज हो उठी। इस पूरी कहानी में तुमने ही तो अहम भूमिका निभाई है दीपा। कित्ती कहाँ है, कैसी है, मैं कैसे जान पाता? मैं तुम्हारा बहुत आभारी हूँ। अब आगे क्या योजना है? वो पगली कह रही है लंदन में रहकर ही काम करेगी। दीपा अब भी कित्ती के भविष्य के प्रति शंकित थी। वैसा ही तो उसे करना भी चाहिए दीपा। बहुत खुशी है वो दीन असहाय बनकर मेरा सहारा नहीं लेना चाहती। पर क्या वो वहां रहकर अपने को पा सकेगी राजीव? उसने हमेशा दूसरों पर निर्भर किया। अपने विवाह के समय भी वो मुंह नहीं खोल सकी। मुझे तो बहुत डर लग रहा है। नहीं दीपा, अब वो जो कह रही है जरूर कर पाएगी। जीवन की कठोर भूमि पर जीकर उसने जिंदगी का सच जान लिया है। मैंने कित्ती को अपनी शुभकामनाएं दी हैं। जरूरत के समय मैं हमेशा उसके साथ हूं। शायद तुम ठीक कहते हो राजीव। फोन रख दीपा सोच में पड़ गई। वो छुई मुई सी कित्ती अब जीवन संग्राम में अकेले उतर रही है। माँ पापा, घर परिवार से सहस्त्रों मील दूर अजनबियों के देश में कित्ती क्या अपने को दृढ़ रख पाएगी? भगवान उसकी मदद करें। काश कित्ती में यह दृढ़ता पहले ही होती। लंदन से लौटे कित्ती के पापा सबसे पहले दीपा और प्रशांत से मिलने आए थे। तुम दोनों ने मेरी बेटी वापस दिला दी, वरना हम तो उसे खो ही चुके थे। उनका स्वर गदगद था। पहले ये तो बताइए, आपने कित्ती को मुक्त कैसे कराया? उन लोगों ने काफी रोड़े अटकाए होंगे। ठीक कहती हो बेटी, कित्ती की मुक्ति आसान नहीं थी। जब वो हमारे सामने आई तो यह विश्वास कर पाना कठिन लगा कि ये हमारी वही कित्ती है जो दस लड़कियों में अलग चमकती थी। मुझसे लिपटकर ऐसा रोई कि पत्थर का दिल पिघल जाए। राजीव के मित्र डॉक्टर सूर्यकांत से आप मिले थे? हाँ दीपा, डॉक्टर सूर्यकांत की वजह से इंडियन हाई कमीशन की ओर से बहुत मदद दी गई। यही नहीं, वहां की महिला संस्थाओं और मीडिया ने कित्ती के पक्ष में न्याय की जोरदार आवाज मुखर कर उसका केस बहुत मजबूत कर दिया था। सुरेश की क्या प्रतिक्रिया थी अंकल? शुरू में वो अपने को निर्दोष बताता रहा। कित्ती पर तरह तरह के लांछन लगाने चाहे। डॉक्टर राजीव का नाम लेकर उल्टे सीधे आरोप लगाने पर कित्ती हुंकार उठी। झूठ, सफेद झूठ, मैंने कोई पाप नहीं किया। सुरेश स्वयं व्यभिचारी है, मेरा इससे कोई रिश्ता नहीं।
झूठ के पांव नहीं होते। सुरेश के सारे आरोप बेबुनियाद सिद्ध हो गए। घर छोड़ती कित्ती ने उस घर से अपने वस्त्र और आभूषण भी स्वीकार नहीं किए। जिस घर ने उसका सम्मान छीन लिया, उस घर से क्या लेना देना। कित्ती ने बिल्कुल ठीक किया अंकल। उस जानवर के साथ ना जाने कैसे उसने दिन काटे थे। यह बात ठीक है बेटी, हमारे देश में पति पत्नी का परित्याग करे यह बात सहज स्वीकार है, पर पत्नी पुरुष का परित्याग करे यह बात पुरुष प्रधान समाज आसानी से स्वीकार नहीं कर पाता। पति का अहम हमेशा आड़े आ जाता है। हो सकता है भारत में कित्ती का परित्याग उसकी पराजय माना जाए, पर वहां उसकी जीत की खुशियां मनाई गईं, उसे सम्मानित किया गया। हाँ अंकल, वहां नारी अपने हक के लिए लड़ना जानती है, इसीलिए परित्याग या तलाक को कोई खास अहमियत नहीं दी जाती। जो हो गया उसे मिटाया नहीं जा सकता, पर वहां की स्त्रियां कित्ती से बराबर मिलती रहीं, उसे विश्वास दिलाया कि वो अकेली नहीं है, वे सब उसके साथ हैं। हम समझते हैं विदेशों में नारी पर कोई अत्याचार नहीं कर सकता, पर वहां की वास्तविकता सुन रोंगटे खड़े हो गए। वहां भी कुछ पुरुष स्त्रियों के साथ बर्बरतापूर्ण बर्ताव करते हैं। बस फर्क इतना ही है, वहां की औरत अत्याचार सहना अपनी नियति नहीं मानती, अत्याचारी पति से स्वयं बदला लेने की हिम्मत रखती है। यह अंतर तो बहुत बड़ा फर्क पैदा कर देता है अंकल। यहाँ हम पति को परमेश्वर मान जिंदगी भर औरत होने की सजा भोगते हैं। क्यों भाई, हमारे बारे में आपका क्या ख्याल है? बहुत देर से चुप बैठे प्रशांत ने परिहास किया था। रहने दीजिए, अपनी बड़ाई सुनना अच्छा गुण नहीं है जनाब, दीपा हंस रही थी। अंकल, यह बताइए अब कृतिका कैसी है? वहां अकेलापन तो नहीं महसूस करेगी? गंभीर स्वर में प्रशांत ने पूछा था। सच कहूं तो पांच सात दिनों के बाद एक दूसरी ही कित्ती थी। पूरे आत्मविश्वास से परिपूर्ण कित्ती को इतने बधाई पत्र मिले कि गिन पाना आसान नहीं था। कई अस्पतालों से उसे उच्च शिक्षा जारी रखने के साथ जॉब के ऑफर्स दिए गए। राजीव ने फोन पर बधाई देकर देर तक बात की थी। अपनी बात खत्म करते कित्ती के पापा के चेहरे पर खुशी की चमक आ गई थी। प्रशांत ठीक कहते थे, एक दिन कित्ती जरूर सर उठाएगी, आत्मसम्मान से जिएगी। यह सब सोचकर कितना अच्छा लग रहा है अंकल। खुशी से दीपा की आंखें छलछला आईं। मैं हमेशा ठीक ही कहता हूं देवी जी, बस समझने की जरूरत है। प्रशांत हंस रहा था। मानती हूं प्रशांत, कित्ती के मामले में अगर तुमने सलाह न दी होती तो मैं अकेली कुछ न कर पाती। दीपा की आवाज में कृतज्ञता थी।
प्रशांत के तो हम भी बहुत आभारी हैं। तुम लोगों ने मेरी बेटी वापस दी है, वरना हम तो कित्ती को खो चुके थे। समझ में नहीं आता तुम्हारा ऋण कैसे चुका पाऊंगा। बस मेरा आशीर्वाद तुम्हारे साथ हमेशा रहेगा। ये क्या कह रहे हैं अंकल, कित्ती क्या हमारी नहीं है? कित्ती तो तुम्हारी ही देन है बेटी। लंदन की मीडिया के प्रति भी मैं बहुत आभारी हूँ। समाचार पत्रों ने कित्ती के साथ सहानुभूति जताते हुए टिप्पणी छापी। टीवी पर चर्चा आयोजित की गई। इन बातों ने कित्ती का खोया आत्मविश्वास लौटाने में मदद की। अब उसे अपना करियर बनाने की धुन है। राजीव ने ना जाने कौन सा मंत्र दिया है, अब कुछ कर दिखाने को कित्ती कटिबद्ध है। मैं जानती हूँ राजीव ने कौन सा जीवन मंत्र कित्ती को दिया है। बस आप कित्ती की चिंता छोड़ दें। दीपा मुस्कुरा रही थी। दो माह बाद दीपा के नाम कित्ती का खत आया था। मेरी दीपा, आज इतने दिनों बाद अपने को फिर वैसा ही मुक्त पा रही हूँ जब आकाश को छू पाने की आकांक्षा रखती थी। मेरा आकाश तब था भी कितना सीमित। पहले अनुराग, फिर राजीव तक सिमटा मेरा आकाश। उसे भी कब पा सके। सच तो ये है, मैंने कभी अपने पंखों की ताकत पहचानी ही नहीं। हमेशा भीरू गुरैया बनी, अपने पंख समेटे दूसरों की इच्छा पर उड़ती रही। काश मैंने तभी अपने पंख पसार राजीव को पा लिया होता, जब वो मेरे साथ विवाह के लिए माँ पिता की हाँ के साथ लौटा था। मेरी मुक्ति गाथा में पहले तो यानी मेरी दीपा, फिर राजीव की प्रेरणा है। उस नर्क से अलग भी एक दुनिया है जहां मुझे प्यार और सम्मान मिल सकता है। ये बात मैं भूल ही चुकी थी। राजीव ने भारतीय उच्चायोग के अपने एक परिचित द्वारा मुझे चिट्ठी भेजी थी। एक एक शब्द ने मुझ में जीने की नई उमंग पैदा की। मुझे अपनी लड़ाई खुद लड़नी है और ज़रूर लड़नी है। राजीव ने यही समझाया था। अगर वो चिट्ठी ना मिली होती तो शायद मैं आज भी उस कारागार में रहती, दम तोड़ देती। राजीव की चिट्ठी ने मुझे सोते से जगा दिया और मैंने विद्रोह का फैसला कर लिया। चिट्ठी लाने वाले मित्र ने जब मेरा निर्णय जानना चाहा तो मैंने तुरंत अपनी स्वतंत्रता के लिए उनसे मदद मांगी थी। वैसे मैंने माँ पापा से अपने को काट लिया था, उनसे हमदर्दी की उम्मीद नहीं थी। पर जब पापा ने आकर मुझे बाहों में समेट लिया, मैं जान गई वो मेरे हैं। उनके प्यार ने नई ताकत दी। वो मुझे वापस भारत ले जाना चाहते थे, पर अभी मुझे अपनी लड़ाई लड़नी है। यह मेरा कार्यक्षेत्र है। सुरेश ने हर तरह का डर दिखाया, पर मैं अपने निर्णय पर अटल रही।
आजकल हॉस्पिटल के कामों में अपने को व्यस्त कर लिया है। यहाँ सभी का मुझे प्यार और सम्मान मिल रहा है। अपने अतीत की स्मृति से मुक्ति का प्रयास कर रही हूँ। राजीव के फोन आते रहते हैं। वो मेरी नई भूमिका से प्रसन्न है। सुरेश से तलाक हो गया है। मेरी महिला वकील ने बिना फीस लिए मेरा केस लड़ा। यहाँ की स्त्रियों की जागरूकता, एकता देख लगता है भारत में स्त्रियों का एकजुट हो जाना कितना ज़रूरी है। वहाँ औरत ही औरत की दुश्मन है। हमारी एकता में हमारी शक्ति है। काश हम ये सच स्वीकार कर पाते। देख दीपा, तेरी कित्ती ने क्या कुछ कर दिखाया। अगले महीने राजीव आ रहा है। नाना, अभी ये मत सोच बैठना कि हम दोनों शादी करने जा रहे हैं। फिलहाल हम बहुत अच्छे मित्र हैं। समय कब कौन सी करवट लेगा वही जाने। मैं राजीव पर अपने को कभी जबरन नहीं डालना चाहती। उसकी मित्रता मेरे लिए काफ़ी है। हाँ, एक खास बात तो लिखना ही भूल गई। यहाँ का मौसम बड़ा मनमौजी है। बारिश के बाद चमकती धूप में घूमते तेरी बड़ी याद आती है। मेरे इस कमरे की खिड़की से धूप का टुकड़ा सीधे मेरे पलंग पर आता है। एक बार फिर तुलसी का पौधा रोपने की इच्छा उमग आई है दीपा। जब तक तुम मेरे पास आएगी, मेरी तुलसी का बिरवा लहला रहा होगा। प्रशांत जी और आने वाले नन्हे मेहमान को मेरा प्यार देना। तेरी कित्ती। पत्र रख आंखें मूंद दीपा मुस्कुरा उठी। वक्त कौन सी करवट लेगा, अब इसमें उसे कोई शंका शेष नहीं थी। अभी आपने डॉक्टर पुष्पा सक्सेना जी का लिखा बहुत ही सुंदर उपन्यास सुना। आप मुझे आज्ञा दीजिए और कथा साहित्य से जुड़े रहिएगा। धन्यवाद।